हम लोग यह जाने कि कोशी का क्या है कोशी सबसे बरी कोशी का क्या होती है सबसे छोटी कोशी का क्या होती है कोशी का सिध्धान्त है कि सभी सजीवों में क्या होते है सेल्स मौझूद होते है कोशी के संद्जना पाया जाता है और यही सिध्धान्त जो है आपके सेलिजन और स्वान नाम के वग्यानिक ने कहा था दिया था और यहां पर देखिए आपका जो है क्लास नाइन्थ में आपके बुक में जो है पेज नमर जो थिरी है पहला धिया है कोशी का जीवन की आधारभूत इकाई है ना उसमें पहला जो है किरिया कलाप दिया गया है प्याज का एक नहीं तरह से क्या है तिखलाई देती है किताब में तो हम लोग क्या करेंगे जो आपके प्याज माईक्रस्क्रोप्र तो औरưग, एक। एम केनौल और ई रसका के द्वारा किया गया था ठीक है जिनकी साहिता से कोसी का एवं कोसी कांगों की रचनाओं का धीरे-धीरे क्या हुआ ग्यान बढ़ा तो एक्चुली में वास्तिविक तोर पर कि जो भी आपके सेल्स हैं वो क्या है माइक्रोस्कोपिक है यानि कि वो न देख सकते हैं जो क्या होते हैं नगनाखों से नहीं दिखलाई पड़ते तो अब हम लोग क्या करेंगे जो क्या है आपका पहला जो किरिया कलाफ है न तो इसमें जो क्या करने हैं आपको यह जो प्यास की जिलिया है वो हम लोग करके देखेंगे एक्चुली में क्या है कौन-कौन से हिस्ते हैं कौन-कौन से पार्ट सैं तो सबसे पहला आप अपना बुक देखिए वहाँ पर दिखा हुआ है सबसे बेस में आधार लिखा हुआ यह नि की पीलर्स होगा उसके बाद जो है दरपन दरपन का क्या काम है जो अदरपन मतलब होता है आई ना ठीक है मीरर तो मीरर क्या करता है यह प्रकास को जो है क्या करता है रिफलेक्ट करता है यह परावर्तित करता है किस से उसे आपका कंडेंसर है कंडेंसर मतलब क्या होता है प्रकास को क्या करता है जुटाता है औ कि जहांब फिज़क्टी औस है ऊबजेक्टीव किस को बोलेंगे जहांब एक सबीतरा रहरे हैं हम लोगोर मैत देखते से लिंदेटरि दोनों आख में इस तरह का जो है इस है ट्यूब यहांका जो अभी द्रिश्यक लेंस जिस्के जो है बस्तू की तरफ रहेगा वह ऌपड़ कि दिसको related 00. 00 ऑपका मीरे रहना मीरे क्या करता है अभी द्रिश्यक लेंस से होते हुए नेट्रिंड इकां जाक म้र कोthis अब जब तक परकास नहीं आएगा तो हम लोग बस्तु को देख पाएंगे नहीं देख फाएंगे तो इसलिए जो आपका मीरर जो है वह क्या करता है अब ध्रिश्चक लेंज्च से होते हुए आपका ने ट्रिकालेंज था क्या करता है प्रकास को भेजता है तो इसके लिए के दरपन उसके बाद संगराई frame ज को कंडेनेसर बोलता है वह झूता अपर कास और भेजता उसके बाद है गुरनी किया है इसको कहते हैं इसका है जब लोग क्या करते हैं जब तते क्यों करना होता है तो फिर हम नोग उसको क्या करें के mord के ठीक है लंबे समय तक इस पर काम कर सकते हैं, लंबे समय तक जो है कोई भी चीज़ों को हम लोग देख सकते हैं, ठीक है, आगे है अभी द्रिश्यक लेंस, यानि कि एक ऐसा लेंस है माइक्रोस्कोप में, जो कहां है, जो अबजेक्टीव के पास है, objective के तरफ है तो उसको हम लोग क्या वोलेंगे अभी दिरिशक lens बोलेंगे और भुजा क्या कहते है आरम कहते है आरम हम लोग इसलिए यहां पर जो हम लोग आरमस को पकर के है माईक्रोस्कोप को हम लोग एक जगा से दुसरे जगा ले के जा सकते है यानि handling करते हैं हम लोग इससे भूजा को पकर करके जो एक जगह से दूसरे जगह सुरक्षित अस्थान पर हम लोग लेके जा सकते हैं रखा जाता है इसी की मतल से आगे है सुक्ष्म समायोजन पेच ठीक है इसको अंग्रेजी में कहते हैं यकर अगर क्या करेंगे घुमाएं तो कम ही मोवमेंट होगा किसका मोमेंट होगा तो थरिस्च區 से शर्ट καई ही जो है क्या करेंगे आगे पीछे होगा यानि कि adjustment होगा जब हम लोग देखेंगे ना पेच को घुमा करके तो हमें हरकत बिल्कुल नहीं मालूं होगा पटा नहीं चले गा लेकिन जो आपके क्या है जो अब्जेक्ट्स हैं ना जो आपके यहां पर सराइड पर रखे गए गये हैं वह चीज़ में जो है आपको हरकत साफ-साफ पता चलेगा किसी से सुक्ष माईओ सुक्ष मतलब होता है कम थोड़ा या इस भासा में वह ले तो सुक्ष में श्माईओन तो यहां पर और आप देख सकते हैं आप चाहिए करना फ्ले खेख है Microscope वाला तो उसने शारी हिसे इस तरह से आप आप अपने किताब में भी देखते हैं नहीं पर तो इस तरह से सारे हिसे जो है फिदे से हमापको बताएंगे तो इसी ट्यूम में प्रकास जो है उपर तक पहुंसता है नेत्रिका तक पहुंसता है उसके बाद जो है आपका प्रारंभी समायोजन्स पैंज से लोग क्या मोलते हैं आपको नहीं पता चलेगा आपको नहीं पता चलेगा कि यहाँ से भी देख सकते हैं अपने किता पेज नमर जो है आपका ठीरी है और यहां पर देखिए चीतर संक्या 1 दसम लगचार में प्याज की झिली की कोशिका का चीतर है, तो आप और हम लोग ये भी देखेंगे, जो हम लोग क्या करेंगे, इसको बना करके हम आपको दिखाएंगे, क्या चीज़ कि इनकी सत्य मायने में, ये तो आप किताब में देख रहे हैं, आप आगे तो हम लोग बनाएंगे न हम लोग पढ़ेंगे तो सबसे तो सब सेचीज आपका प्याज चाहिए एक ठीक है इसको नोग क्या कहते हैं और विग्यान की भासा हम लोग जीप बिग्यान पर रहें तो इनका बैलेजिकल नाम भी हम लोग को याद रखना होगा प्याज का विज्ञानिक नाम क्या है तो इलियम कीपा है क्या है इलियम कीपा यानिकी प्याज को हम लोग क्या कहते हैं इलियम कीपा भी कहते हैं इलियम कीपा ठीक है इसका क्या है वानस्पतिक नाम है ठीक है तो इसमें क्या क्या चाहिए प्याज चाहिए पहले माइक्रोस् चाहिए उसके बाद आपको क्या लेना होगा आपको जो है वाजटे लास रखना होगा ताकि जो है हम लोग जैसे pa कर रहे हैं तो आपको कई चीνशा हीए अगर ब Katy समाल किजीगा तो बिलेड तो यहां पर क्या चाहिए हो सब्सक्राइब vara है और यहां है यह डिश्यब्रे की सुख़ेंगे इसने अंत्रिक पर तो कुछ चीमटा के सहता से हम लौग क्या करेंगे उतार तो यहां क्या चीमटा भी चाहिए हो जिसको हमको चाहिताया झाहिता फोर सेफल कहते हैं क्या कहते है पोर सेफल को आपको जुत हैं दिखाएंगे जैसे आपना वागे थुट्री सतउ पदली और पारदर्सक जिलिक दिखाई देगे इस जिल्ली को बाच गलास पे रखें, जल में डालाँ ठीक है, अब एक वाच गलास यानि काँच का जो साफ सलाइड हम लोग लेंगे, इसके मध्य में एक बूंद जल ड्रवर की सहाइता से डालें, वाच गलास में रखें, जिल्ली के एक छोटे टुकरे को चीम्टे की सहाइता से सलाइड के जल पर रखा है, याकि वहाँ पर क्या होगा पानी रखेंगे, यह दियान रखेंगे कि जली का टुकरा मुरे नहीं या화 को आपको वहाँ साबधानी भी रखनी है, प्रीकरसन सिंस भी रखना अब जिल्ली के ऊपर एक बुंद ग्लिसरीन डालकर निडिल की साहिता से एक स्वच कवर स्लिप को इस परकार से ढखें इसमें वायू के बुलबुले ना आए तो दू सावधानी बताई गई है क्या क्या एक चीज तो पहला जो आपको क्या करना है जो आपका जो क्या है जिल क्या होता है तो उसको अगर हम लोग ढखेंगे न तो यह सामधानी रखेंगे वहाँ पर कि जो वायू के बुलबुले जो है ना यानि की एरड्रॉफ जो है वो ना है इनके साथ साथ जो अब हम क्या करेंगे इस स्लाइड को माइक्रोस्कोप में कम से कम कम सक्ती में 100 गुन देखेंगे अब देखेंगे एक चेज़ समस्या गया कि एक साभाण किसको rural को लेंगे चार्सौपचास गुना किसको बोलेंगे है न तो यह आप माइक्रोस्कोप अगर है ना तो वहां पर हम लोग देखेंगे जो नेतरिकाल लेंस है उसका खावी सक्ती होता है क्या होता ह सक्ति होता है तो सक्ति में अगर 10 पावर हैं 10 x है और नीचे में जो आपका 10 x है तो दोनों को हम गुना करेंगे तो x होगा तो कहने का मतलब अगर इसकी बात मने तो ने त्रिकालेंस का भी पावर 10 होना चाहिए 10 x होगा और अभी अभी 10 X होगा तो 10 गुना हम को जो प्याज का जिल्ली बड़ा दिखेगा कि नहां तो यहां पर 101 वह ही कहता ठीक है अब यहां 450 X है न तो अगर उपर में 10 नित्रिका लेंस में 10 सुगुना रखेंगे और नीचे अभिद्रिस्यक में 45 रखेंगे यानि 45 X तो जो है हम लोग को इतना दिखेगा तो यहीं बात आपके किताब में लिखागे है न तो यहां पर जो है प्याज के छिल्के के यानि जिली जो है न उनका हम हम लोग क्या करेंगे पहले देखेंगे कि वो किस तरह से जो है माइक्रोस्कोप में दिखते हैं आप बुक में तो है यह है न जी आप देख सकते हैं प्याज की जिली की कोशिका जो है इस तरह से देखें दिखलाई पड़ती है लेकिन हम लोग देखेंगे देखेंगे वहा है लेंगे यह सब पहले ञखाली जो मायक्रोस्कॉब लेंगे प्याहिए दिर्गे और उसके बाद जो कवड़ स्लीप आपका जु भूरसे çalış निडिल ये सब सबसे पहले जो है इनकी जिलियों को देखेंगे जो कि चप्टर नमर एक पेज नमर थिरी नाम है कोशिकात जीवन की अधारभूतिक आई इसमें पहला किरिया कलाप है यह हम लोग देखेंगे ठीक